तो हेलो फ्रेंड्स, मैं सीबू game portal की एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूँ। और इस वीडियो में हम करेंगे tiktok hacks को ट्राई। तो जिस tiktok हैक को हम टेस्ट करने वाले हैं उसका वीडियो ये रहा। ये एक ऑटोमेटिक स्विमिंग पूल का वीडियो है जिसमें आपको गड्ढा करना है एट बाई सेवन का, जो चार ब्लॉक डीप होगा। उसमें सबसे नीचे में आपको रिपीटर्स डालने हैं, उसके बाद ऑब्जर्वर, उसके बाद ये डलेगा आपका स्टिकी पिस्टन, उसके बाद क्वार्ट्स का ब्लॉक। फिर इसको एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पर एक ब्लॉक में रेडस्टोन लगा के यहाँ पर स्विच लगा देंगे, लीवर लगा देंगे एक्चुअली। और उसके बाद बाकी जगह पे फिलिंग करते हुए हम बाकी जगह को क्वार्ट्स ब्लॉक से भर देंगे। बस वैसे जैसे ही पूरा ब्लॉक से ये फिलअप हो जाएगा उसके बाद बाद बस हमको पानी डालना है, ये देखिए। और चारों तरफ से पानी डालने के बाद इसका बॉर्डर एक बना देना है। बस उस बॉर्डर को बनाने के बाद में आपका स्विच काम करने लगेगा। एक बार इस वीडियो में जैसा दिखाया है उस हिसाब से, तो जैसे ही आप स्विच करेंगे उसके बाद पानी गायब हो जाएगा और वापस पानी आ जाएगा। तो लक तो एकदम कूल रहा है। तो इसके लिए जो सामान चाहिए मैंने पहले से इकट्ठा करके रखा हुआ है। ये ब्लॉक ऑफ क्वार्ट्स है और उसके अलावा स्लैब चाहिए, हमने वीडियो में देखा था रेड स्टोन। उसके अलावा पानी का बकेट चाहिए, उसके अलावा ऑब्जर्वर है और उसके बाद पिस्टन है और उसके बाद स्टिकी पिस्टन्स और लीवर। बस इतने ही चीज़ चाहिए थे। तो ऑटोमेटिक स्विमिंग पूल बनाने के लिए सबसे पहले आपको गड्ढा करना पड़ेगा। तो इस गड्ढे की जो चौड़ाई होगी वो होगी लगभग सेवन ब्लॉक्स की। तो one two three four five six और ये सेवन, इतने ब्लॉक आपको चौड़ा करना है। और ये जाएगा आठ ब्लॉक तक, यानी second third four five six seven eight. और इस साइड से भी सेवन ब्लॉक का गड्ढा करते हुए आपस में इनको कनेक्ट कर देना है। और बीच वाला जो पोर्शन रहेगा, ये जो बीच वाला घास वाला पोर्शन है, उसको आपको चार ब्लॉक तक डीप अंदर तक डिगिंग करना है। चार या पांच ब्लॉक तक आपको डिगिंग करना है। तो बाकी बचे हुए पार्ट को मैं जल्दी जल्दी खोद के इसको आ, कर लेता हूँ। ठीक है, तो ये हो गया हमारा गड्ढा जितने हमको चाहिए थे। अब एक साइड में हमको पूरा रेड स्टोन का डस्ट लगाना पड़ेगा, एक वायरिंग करनी पड़ेगी रेड स्टोन की। ये जिस साइड आपका एट वाला ब्लॉक था, एट्थ ब्लॉक के ऊपर करना है, ताकि अब जितना भी चीज़ हम डालें वो सेवन बाई सेवन के ब्लॉक में आ जाए। तो ऐसा करके आपको रिपीटर्स पूरे फिलअप करने पड़ेंगे। और जो रिपीटर्स हैं उनका सबका डायरेक्शन जो एरो दिख रहा है वो एक ही साइड रहेगा।
जैसा कि वीडियो में दिखाया हुआ था। तो ये रिपीटर्स जो है वो जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल है, जो हम स्विच ऑन करेंगे, लीवर सामने ऑन करेंगे, उसका पूरा जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल है वो चारों तरफ फैला देगा, जो कि एक्टिवेट करेगा इसके ऊपर रखे ऑब्जर्वर को। ऑब्जर्वर के ऊपर हम रखेंगे स्टिकी पिस्टन, जिसके कारण वो एक्टिवेट हो जाएगा। काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन है, लेकिन देखते हैं कि वर्क करेगा कि नहीं। आजकल काफ़ी लोग इस पे वीडियो बना रहे हैं और काफ़ी अच्छे भी होते हैं ये हैक्स। तो ये रिपीटर्स का जाल लग गया। अब मुझे लगाना पड़ेगा ऑब्जर्वर। ऑब्जर्वर के लिए थोड़ा सा ऊपर उठना पड़ेगा मुझे। ऑब्जर्वर का जो प्लेसिंग है वो कुछ इस तरीके से होगा कि उसका जो रेड डॉट है वो ऊपर के साइड होना चाहिए। नीचे से जैसे ये एक्टिवेट होगा, ये अपने ऊपर वाले ब्लॉक को भी एक्टिवेट कर देगा, जो कि होगा एक स्टिकी पिस्टन। तो सभी जो रेडस्टोन रिपीटर हैं उनके ऊपर में ये ऑब्जर्वर आपको इस तरीके से प्लेस करना पड़ेगा। पूरे जगह को इस तरीके से भर देना पड़ेगा आपको। तो मैं इसको थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो इस तरीके से आपको ऑब्जर्वर हर जगह प्लेस करने पड़ेंगे। फिर इसके ऊपर जो नंबर आएगा वो होगा हमारे स्टिकी पिस्टन्स का। स्टिकी पिस्टन्स को ऐसे रखना है कि उसका जो ग्रीन वाला पार्ट है, जो स्टिकी वाला पार्ट है, वो ऊपर की तरफ रहे। तो आपके पास जो सेवन बाई सेवन का एरिया मिलता है उसको पूरी तरीके से इन पिस्टन से और इन ऑब्जर्वर से आपको भर देना पड़ेगा। तो ये हो गया। अब हम लगाएंगे स्टिकी पिस्टन। तो कुछ स्टिकी पिस्टन का जो एंगल रहेगा, डायरेक्शन रहेगा, कुछ इस तरीके से रहेगा। तो ऐसा करके आपको पूरा फिलअप कर देना है। अब इन स्टिकी पिस्टन्स के ऊपर आएंगे क्वार्ट्स के ब्लॉक। आप चाहें तो कोई भी ब्लॉक ले सकते हैं, केवल क्वार्ट्स का ब्लॉक लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन क्वार्ट्स के ब्लॉक क्या है, वाइट कलर के होते हैं और काफ़ी अच्छे दिखते हैं। और अपने tiktok वाले वीडियो में भी ऐसे ही ब्लॉक का यूज़ किया गया है, तो फिर हम फालतू का दूसरा ब्लॉक यूज़ नहीं करते, हम वैसे ही करेंगे जैसे वीडियो में था। थोड़ा बहुत इधर उधर एडजस्ट हो सकता है, लेकिन पूरी तरीके से हम कोशिश करेंगे कि पूरे वीडियो को कॉपी करें। तो ये स्टिकी पिस्टन्स कुछ इस तरीके से पूरे चारों तरफ इसमें लग जाएंगे। जो हमारा रिमेनिंग एरिया है वो पूरा तरीके से भर जाएगा। तो एक बार हम बिना पानी भरे इसको ट्राई करके देखेंगे कि वो वर्क कर रहे हैं कि नहीं। उसके बाद पानी डालने के बाद इसको कोशिश करेंगे। तो ये हो गया हमारा। अब इसके ऊपर आएगा हमारा क्वार्ट्स का ब्लॉक। अब हर एक स्टिकी पिस्टन के ऊपर एक एक क्वार्ट्स का ब्लॉक लगा देते हैं जल्दी जल्दी, और फिर जितने भी गैप है वो सबको हम भर देंगे कुछ इस तरीके से। तो अभी जैसा वीडियो में दिखाया था सेम उसी स्टेप बाय स्टेप वैसे ही करते जा रहे हैं, उसमें कोई भी अंतर नहीं है जैसे कि वीडियो में दिखाया हुआ था। तो यहाँ पर हम लोग हमारा एक लेवल थोड़ा सा नीचे हो गया है, थोड़ा ऊपर हो गया एक्चुअली में। तो इसकी जगह मैं एक काम करूँगा कि यहाँ बगल बगल में स्टोन रख दूँगा।
तो ये कुछ इस तरीके से हमारा पूरा हो गया। अब हमको करना ये है कि बीच वाले हिस्से में गड्ढा करना पड़ेगा। उससे पहले एक काम करता हूँ कि स्टोन की पूरी एक दीवार बना देता हूँ, ताकि भाई जब हम पानी डालेंगे तो पानी ऊपर से ना बहे। वो शायद शायद इस साइड नहीं था, थोड़ा एक ब्लॉक और आगे करना पड़ेगा, क्योंकि वीडियो में जो दिखाया था वो एक गड्ढा और किया था बाद में, लास्ट में, और फिर बाद में वहाँ भी क्वार्ट्स डाल दिया था। तो मेरे ख्याल से इसको इस तरीके से हम आगे बढ़ाते हैं, एक ब्लॉक का गैप छोड़ देते हैं, वहाँ पर हम गड्ढा करेंगे और वहाँ क्वार्ट्स के ब्लॉक और लगा देंगे, जैसा कि वीडियो में बना हुआ था। तो ये जो मैं कर रहा हूँ वो पानी रोकने के लिए है, क्योंकि इसमें पानी डालेंगे तो हम नहीं चाहते कि ऊपर से पानी भर जाए, तो ये एक बाउंड्री बन जाएगी इसकी। तो बाकी बचे हिस्से को भी हम बाद में फिलअप कर देंगे। तो इसको कुछ इस तरीके से अब हम एक काम करते हैं, तो जैसे उन्हें रेड स्टोन की वायरिंग की थी वैसे वायरिंग हम कर देते हैं और उसको कनेक्ट कर देते हैं एक लीवर से। तो वीडियो में कुछ ऐसा दिखाया था कि हम यहाँ पर रेड स्टोन डालेंगे और एक सीढ़ी टाइप का बनाते हुए उसे ऊपर तक लाएंगे। तो ये कुछ इस तरीके से है लास्ट तक, और ये कनेक्ट हो गया। बस इसको हम ऊपर तक ले जाके हम एक काम करते हैं कि इसको ऊपर तक ले जाएंगे, और जैसा वीडियो में है उस तरीके से नहीं बल्कि प्रिकॉशन लेते हुए हम एक काम करते हैं, इस वायरिंग को ही आगे बढ़ा देते हैं और उसको लीवर से हम कनेक्ट कर देते हैं। तो इसको मैं आगे बढ़ाता हूँ ऐसे, और अब इसमें लगा देता हूँ ये लीवर। तो जैसा वीडियो में दिखाया हुआ था ये कुछ इस तरीके से काम करेगा। देखिए, ओ काम कर रहा है ये, ओके बढ़िया, यानी वीडियो सही था, बहुत बढ़िया तरीके से काम किया। तो हमने टेस्ट भी कर लिया, सही तरीके से काम भी कर रहा है ये। अब वीडियो के मुताबिक उसने जो लास्ट में ऐसा गड्ढा किया हुआ था वैसा किनारे किनारे गड्ढे करके इसमें क्वार्ट्स के पूरे ब्लॉक डाल देते हैं। फिर लास्ट में हम पानी डाल देंगे और पानी डालने के बाद देखेंगे कि ये कैसा काम करता है। तो इस साइड का जो गैप है उसको भी वीडियो में ऐसा भर दिया गया था क्वार्ट्ज से, तो वैसे ही हम करते हैं, इसको पूरी तरीके से क्वार्ट्ज से भर देते हैं। वैसे ही बचे हुए हिस्से में हम और गड्ढा करके उसको क्वार्ट्ज से पूरी तरीके से भर देते हैं। तो हमारा सेटअप लगभग तैयार हो गया है, बस कुछ माइनर एडजस्टमेंट बाकी है, जैसे कि यहाँ पर। तो इन सबको हटा के जल्दी जल्दी हम इनकी जगह पे क्वार्ट्स के ब्लॉक लगा देते हैं। और वैसे ही जो बचा हुआ बाउंड्री है उस साइड का उसको भी स्टोन से भर के उसके बाद इसमें पानी डाल देंगे पूरी तरीके से। तो हमारा जो स्विमिंग पूल है, ऑटोमेटिक से जो स्विमिंग पूल है वो तैयार हो जाएगा। तो भाई let's hope कि ये काम करे, क्योंकि भाई पहले बार हमने बिना पानी के ट्राई किया तो बिल्कुल काम कर रहा था वो। तो ये बचा हुआ हिस्सा भी हमने भर दिया है। तो इस साइड का काम तो हो गया, अब स्टोन वाला काम कर देते हैं, इसको पूरी तरीके से भर देते हैं। तो एक बाउंड्री बन जाएगी जिसके अंदर हम पूरा तरीके से पानी डाल सकते हैं। तो ये भी इस साइड का हिस्सा भी पूरा तरीके से भर गया है। अब बस हम लेते हैं पानी, वाटर बकेट लेते हैं और उसको चारों तरफ डाल देते हैं। बढ़िया वाटर बकेट है हमारे पास में, हाँ ये है। तो ऐसे करते हुए चारों तरफ इसमें पानी डाल देते हैं और इसको पूरी तरीके से पानी से भर देते हैं।
उसके बाद एक बार और ट्राई करके देखेंगे, क्योंकि उस समय तो काम कर रहा था तो इस समय भी इसको काम करना चाहिए। तो ये हमारा पानी लगभग तब पूरे चारों तरफ से भर गया है और ये हो गया, भर गया, पूरी तरीके से फिल हो गया। और अब हम ट्राई करते हैं हमारा swimming pool, automatic swimming pool को करने का। तो उसमें लास्ट टाइम में ये किया था कि यहाँ स्लैब लगा दिया था, तो हम भी यही करते हैं कि इसमें स्लैब लगा देते हैं, हालांकि इसका कोई ज़रूरत नहीं है स्लैब का, पर भी लुक के लिए उसने ऐसा लगाया हुआ था तो हम भी लगा देते हैं लुक के लिए। ये क्वार्ट्स के स्लैब है जो मैं लगा रहा हूँ, तो उसके बाद जो फिनिशिंग वर्क है वो पूरी तरीके से पूरा हो जाएगा। तो एक बार इसके बाद ट्राई करेंगे हम कि हमारा जो स्विमिंग पूल है बिल्कुल उसी तरीके से काम करता है कि नहीं, जैसा कि उस tiktok वीडियो में दिखाया गया था। So this is the moment of truth, काम करता है कि नहीं देखें। ओ अब भाई ये क्या हुआ, ब्लॉक मैंने यहाँ रखा ही नहीं, एक ब्लॉक यहाँ रखना पड़ेगा ऊंचा बनाने के लिए। ओ ये क्या काम नहीं किया, ओ वेट ये क्या हो रहा है, ये काम क्यों नहीं कर रहा? जब मैंने पानी नहीं डाला था तब तो ये काम कर रहा था। तो एक काम करते हैं, इसका पानी पूरा सुखाना पड़ेगा, उसके बाद फिर अपन देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है, क्यों काम नहीं कर रहा। और पानी पूरी तरीके से सुखाने के लिए हमको चाहिए स्पॉन्ज। तो स्पॉन्ज से मैं एक काम करता हूँ कि पूरा पानी पहले सुखा देता हूँ उसका, फिर हम देखेंगे कि हमने क्या गलती की। भाई मैंने वही चीज़ किया जैसे वीडियो में था, बिल्कुल सेम टू सेम। तो अभी एक काम करते हैं कि स्पॉन्ज निकालते हैं और स्पॉन्ज से पहले पूरा पानी साफ़ कर देते हैं इसका, उसके बाद वापस हम ट्राई करेंगे। ये सबसे क्विक तरीका है पानी को साफ़ करने का, तुरंत ही आपका जो पानी है वो सूख जाता है। तो ये इस तरीके से अब हमारा पानी साफ़ हो चुका है। अब हम आराम से इसमें काम कर सकते हैं, देखते हैं कि क्या गलती हुई। इसको उसी तरीके से काम करना चाहिए जैसे वीडियो में काम कर रहा था। तो ये देखिए अभी कुछ भी नहीं हो रहा है, क्या गलती हुई जिसके कारण यहाँ पर ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है। सो लेट्स फाइंड आउट कि क्या प्रॉब्लम है। एक बार मैं इस साइड का ब्लॉक तोड़ के देखता हूँ, मेरे ख्याल से ये बीच में जो एक ब्लॉक है वो परेशान कर रहा है। तो पहले मैं एक काम करता हूँ कि इस साइड का पूरा ब्लॉक हटा के देख लेता हूँ, काम क्यों नहीं कर रहा भाई, पहले तो काम कर रहा था ये। तो थोड़े से एडजस्टमेंट के बाद हम फिर से एक बार ट्राई करेंगे कि काम करता है कि नहीं। हालांकि जब मैंने पिछले बार ट्राई किया था बिल्कुल काम कर रहा था। तो अभी इस साइड का ब्लॉक हटा के देखते हैं कि क्यों काम नहीं कर रहा है ये। I think नीचे का जो रेड स्टोन डस्ट है वो एक्टिवेट नहीं हो रहा है। तो एक बार फिर से ट्राई करके देखते हैं। देखिए अभी काम नहीं कर रहा है, तो मेरे को लगता है कि इधर के ब्लॉक को हटाना पड़ेगा तब ये काम करेगा। तो ये हटा दिया मैंने, तो अब शायद अच्छे से काम करेगा। एक बार और ट्राई करके देखते हैं। तो ये, ये काम किया, ओहो ये अब, अब काम कर रहा है। ओके अब ये बिल्कुल तरीके से काम कर रहा है। अब मैं एक काम करता हूँ कि पूरे ब्लॉक्स को वापस लगा देता हूँ और उसके बाद फिर से पानी डाल के देखता हूँ।
तो लो भाई, पानी भी डल गया, अब पूरी तरीके से भर गया ये। अब फिर से हम टेस्ट कर सकते हैं कि हमारे ये काम करेगा कि नहीं। तो लेट्स सी. ओके, काम किया, लेकिन लेकिन ये क्या हुआ, ये पानी क्यों नहीं सूख रहा? भाई बिल्कुल उसी तरीके से काम कर रहा है, लेकिन पानी वहीं का वहीं है। यानी भाई ये tiktok हैक काम नहीं किया, क्योंकि नीचे का ब्लॉक कितने बार भी हटे ऊपर का पानी कहाँ जाएगा आप सोचिए, अचानक से गैप तो नहीं हो जाएगा। यानी भाई ये tiktok हैक तो फेल रहा। तो भाई ये था वीडियो जिसमें हमने टेस्ट किया हमारे ऑटोमेटिक स्विमिंग पूल को, हालांकि ये काम नहीं किया। होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.